मोशन में डिमिशन हो गया तो रिजल्ट आएगा ये 100% फिक्स नहीं है अगर बच्चा घर में नहीं पढ़ाई करता है उसको सुबा से साम तक नहीं छोड़ दिजे आप रेगुलर होगे क्लास में टीचर के बाद को फॉलो करोगे ना होने का कुछ सवाल है नहीं होता है 50% डिसकाउंट तो हो गया अगर कोई स्टुडेंट आ कर बोलता है कि सर करियर फिलोजी को देखकर आएं तो उनको क्या कुछ बेनिपिट अलग से मिलेगा बिलकुल बिलकुल क्यों नहीं हलो एभीवन स्वागत आप सभी का हमारे चैनल करियर फिलोजी में और आज हम बहुत चुके हैं कंकरबाग में रोड में मोसन कंकरबाग सेंटर पे आज है 17th में और यहाँ पर ओरियंटेशन सेशन रखा गया है मोसन कंकरबाग सेंटर का हम तो दिखाएंगे और इंटेशन सेशन में क्या कुछ बताया जा रहा है बच्चों को क्या कुछ सिखाया जागा कबसे उनकी क्लासे स्टार्ट की जाएगी और कुछ यहां के इनफोर्मेशन भी देंगे चलिए सबसे पहले मैं आपको मोसन कंकरबाग सेंटर का लोकेशन दिखाता हूँ उसके बाद ओरियंटेशन सेशन दिखाऊंगा यहां के मैनेजर से कुछ बाते भी करेंगे और जानेंगे कबसे क्लासे स्टार्ट हो रही है कंकरबाग मेन रोड है आपको पूजिशन में दिख रहा होगा नागरमल और नागरमल के जस्ट बगल में आपको दिखेगा मोशन मोशन में डिमिशन हो गया तो रिजल्ट आएगा यह 100% फिक्स नहीं है पहले मैं बताता हूँ पढ़ना परेगा मोशन में पूजिशन के पास कोई ऐसी मसीन नहीं है जो आपको सेलेक्सन दिला दे हाह एक कपने पास मेरेकल मसीन है maior जो आपके प्रॉब्लिम को बता सकता है कि आपका यह TOPीक अच्छा नहीं है यह TOPीक आपका वीक है ओ पेपर आपको निकालग के देगा कि इस TOPीका आपको सॉल्व करना लेकिन सॉल्व तो आपको करना परेगा पहला बाद दो तिन बात और आपको बता देते हैं रिजल्ट कैसे आएगा हम पढ़ाई रिलेटेजी ज्यादा बात करेंगे कि मैं खुड टीचर हूं तो और मेरे स्टुडेंट भी कुछ पूराने भी बैठे एक बार मिलना था आप लोग से सफलता का दो तरीका है एक डेली का हमबर्ग डेली बनाईयेगा अगर मेरा आज जो हमबर्ग मिला है उसको आज ही सॉल्व कर लेना है अगर आप सही में चारे मेरेको जल देना है तो दूसरा बात अभी से अगर आप सोसल मेडिया वाट से फेस्बूक कुछ बी चलाते हैं इंस्टा आज जाके डिलीट कर आईएगा यह आपके लिए में बता रहा हूं आज जाकर आप लोग वाट से फेस्बूक इंश्टा डिलीट कर दीजिए एक बार दो साल के लिए लिए या one year वाले यह तो one year के पढ़े कि रिजल्ट आना चाहिए और इसमें आपका सपोर्ट चाहिए सर बाकी क्लास में हम बाकी बात करते रहेंगे जो भी दिक्कत होगा फैकल्टी के टीम आपकी बहुत अच्छी है कंकरवाग और दोनों का अपना टीम अच्छा है पढ़ाई मैं आपको कोई दिक्कत उसके बाद को मांगना है सत परती सर अच्छा है अच्छा है यहां का जो मटेरियल है उसको फॉलो करना है रिगुलर क्लास रहना है जो टीचर हो मंदिरा सब करके आना है इंगम सेलेक्शन हो पैरेंस के लिए सीटिंग एरिया है फ्रन्ट आफिस है सर बैटा हुए है और राइचाइड में देखेंगे काउंसलिंग एरिया है एडमिशन भी चल रही है यह है डाइरेक्टर केविन और डाइरेक्टर ओफिस है यहां पर मेनेजमेंट में सर बैटा हुए सर सबसे पहले सर आपका नेम क्या है मेरा नाम सुभमराज तिवारी है हलो सर श्वागत है अब हमार चाहिए थैंक्यों सर क्या कुछ नए सेशन के लिए ओफर है मोशन कंकरभाग सेंटर के तराशी है अभी हम लोग का जैसे में जैई और नीट का दोनों का बैच जो चल रहे हैं उसके लिए अभी हम लोग 50% वाले कोर्स पर 50% डिरिक्ट डिसकाउंट दे रहे हैं जिसमें भी 50% का दिसकाउंट है उसके साथ सात में जैई का हम लोग का 1ạn का फेसे डूल है यृप 55.000 बदे लिए है उसमें भी 50% का डिसकाउंट है 12 का 1 ृप 60.000 और ज När Heти ृप ए 1 लग 65,000 बदे ए और सफरी वान यर्स कोर्स मैं 5% का डिसकाउंट हम लोग दे रहे हैं को क्या कुछ benefit अलग से बिलकुल बिलकुल क्यों नहीं उसके साथ में सर एक चीज हम लोग और एड़न है कि हम मेरे यहां मौस्ट का एक्जाम जो हो रहा है मौस्ट के बेसेज पर अप्टू 100% का श्कॉलर सिफ हम लोग दे रहे हैं जिसमें बच्चे कि अंदर में पर्फॉर अब लोग सेंटर में मौजूद हैं हम लोग अभी और इसी जैसे ही हम लोग ऑफिस से बाहर आते हैं तो राइट साइड में लॉबी से होते हुए हम क्लास्रूम में चलेंगे और क्लास्रूम में ओरिंटेशन हो रहा है दिखाते हैं आपको स्टुडेंट से सारे क्या क्या कुछ क खहना है वाई मोशन के लिए है बेस्ट करते हैं और जानते हैं किसा लगा उनको ओरिंटिशन से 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 सर करियर फिनुलाजी सर करियर फिनुलाजी सबसे पहले आपका नेम क्या है नेम बसंत कुमार हुआ हम ऐसे पटना जिला से बिलोंग करते हैं बाढ़ मेरा गर हुआ और यहां 15-20 साल से कंकरबाग में ही मेरा रेसिडेंस है जबाग मेरा गर जब जबाग मेरा बसंत किゆए अधियर वा को से रहे बौसंता नेम केमेर यहां कुछ यूनिक है और बिल्कुल क्लियर है और जो फेकल्टी यहां पर आये वह फेकल्टी सारे अपने परचे दिये और अपना कोचिंग कोई भी ब्रांड कितना भी बड़ा हो जाए चाहे वह कोई भी हो उससे हमको मतलब नहीं है मतलब है कि जो बेस्टीचर फैकल्टी रख रहा हो और जिसका डिसिप्लीन मेंटेन कर रहा है बच्चों को रिभीव करें टाइम टू टाइम और सारा चीज जो भी फीचर बच्चे का रिजल्ट उसी से होता है और अगर कोचिंग अगर इमानदार है बच्चों के पड़ती मैनेजमेंट इमानदार है बच्चों के पड़ती तो बच्चे का रिजल्ट से कोई नहीं रोख सकता है तो यह चीज हमको अभी लगा है कि मोशन में हमको लग रहा है कि बहुत बहुत धन्यवाद से बाकि अब देख रहे हूं कि सारे स्टुडेंट्स पेरेंट्स जितने लोग थे शामिल हुए थे औरेंटेशन सेशन में यह सारा कुछ एक बार जो यहां के CEO और founder है एन्वी सर है मोसन के एन्वी सर है उनको मैं मेसेज देना चाहता हूं पटना बिहार में अगर टॉप करना चाहते हैं बिहार में एक अलग पहचान बनाना चाहते हैं तो एक बार रूब रूफ होईए यहां के बच्चों से और उससे जो कमी उसमें है या जो कुछ भी है फैकल्टी से सम्बंदिश हो या किसी भी तरह का प्रॉबलम हो आप अगर आपको भी मोशन पटना में डिस्काउंट चाहिए आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम ग्रूप है वट्सैप लिंक है जहां से आप डारेक्ट मेरे से कंडैक्ट होकर आप पासकते हैं मोशन पटना में डिस्काउंट I hope आप सभी को ये वीडियो काफी helpful लगाओ, thanks for watching, करे फिलनाजी